नमस्कार, इस वीडियो में हम जानेंगे धान के प्रमुख pest में से एक Rice Case Worm के बारे में। तो Rice Case Worm का साइंटिफिक नेम Nymphula depunctalis होता है और ये Lepidoptera ऑर्डर से बिलोंग करती है और इसकी फैमिली होती है, है Pyralidae। तो आइए हम जानते हैं Rice Case Worm के होस्ट डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इसका डैमेजिंग सिम्टम क्या है, इसका लाइफ साइकिल क्या है और हम इसका प्रबंधन कैसे करें, इसका Management कैसे करें। तो आइए देखते हैं। हम लोग देख सकते हैं कि Rice Case Worm का डिस्ट्रीब्यूशन भारत के अलावा साउथ ईस्ट एशिया, ऑस्ट्रेलिया और सभी राइस ग्रोइंग एरियाज़ में है। मतलब जितने सारे राइस ग्रोइंग एरियाज़ है सब जगह राइ-, Rice Case Worm का इन्फेस्टेशन देखा गया है। ऐसे, अ, Rice Case Worm का होस्ट राइस के अलावा बहुत सारे ग्रासेस भी हैं, लेकिन महत्वपूर्ण तौर पर इसे राइस पर ही देखा गया है। अब हम इसका डैमेजिंग सिम्टम देखते हैं क्या है। चूँकि, अ, Rice Case Worm Lepidoptera order का है, तो Lepidoptera ऑर्डर, उम, के लार्वा ही मतलब, अ, डैमेजिंग स्टेज होते हैं। तो ये जो लार्वा है Lepidoptera ऑर्डर के लार्वा को कैटरपिलर कहते हैं। तो कैटरपिलर किस तरह से हानि पहुंचाते हैं तो आइए देखते हैं। तो full grown caterpillars found in tubular cases made out of paddy leaf attached hanging to the leaflet. जो भी ये कैटरपिलर हैं ये ट्यूबुलर केसेस में पाए जाते हैं और ये ट्यूबुलर, ट्यूबुलर केसेस बनते कैसे हैं? ये ट्यूबुलर केसेस पैडी लीफ से ही बनते हैं। और ये जो कैट-, कैटरपिलर क्या करते हैं कि स्केलेटनाइज कर देते हैं लीव्स को लेडर लाइक मैनर में, मतलब ये इसके, अ, लेडर लाइक मैनर में फेड करते हैं, अ, कैटरपिलर। और प्यूपेशन कहाँ होता है? तो प्यूपेशन होता है उसी ट्यूबुलर केस में जो कि अटैच्ड होते हैं बेसल लीव्स में लोअर साइड में। कैटरपिलर क्या करते हैं, फीड करते हैं green tissues of the leaves में और leaf, uh, leaf whitish papery colour papery हो जाता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से वाइटिश पेपरी हो गया है, अ, कैटरपिलर के फीड करने से। और ये ट्यूबुलर, अ, केसेस, अ, कहाँ पाए जाते हैं? तो ये टीलर्स के अराउंड कल्लो मतलब धान के कल्ले के चारों ओर पाए जाते हैं। और ये बनते कैसे हैं? जो apical portion of the leaves होते हैं वो उसी से ट्यूबुलर केसेस बनते हैं। और ये ट्यूबुलर केसेस, अ, पानी में तैरते रहते हैं। आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह पानी में तैर रहे हैं ये ट्यूबुलर केसेस। और ये क्या करते हैं कि ये, अ, कैटरपिलर, अ, कट करते हैं लीव्स को, अ, जिस तरह कैंची, अ, काटती है पत्ते को उसी तरह ये ट्यूब, अ, काटती है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह यहाँ कैंची, अ, का पत्ती को काट दी है, कैटरपिलर काट किस तरह हानि पहुंचाई है। अब हम लोग इसका लाइफ साइकिल क्या है और इसका, अ, बायोनॉमिक्स क्या है तो देखते हैं। तो एडल्ट होता है वो डेलिकेट वाइट कलर का होता है जिसमें ब्राउन वेविंग मार्किंग होता है। तो आ, हम फर्स्ट, अ, पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह से, अ, वाइट कलर का मोथ है जिसमें वेवी मार्किंग है।
अब हम लोग जो भी इसमें हम लोग देखें कि लार्वल स्टेज ही मतलब हानिकारक होता है। तो जब एडल्ट से फिर ये लार्वा बनती है तो एडल्ट एक देता है ये, ये लीफ पर और एक पीरियड दो से छः दिन का होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरह से एडल्ट एक दी है लीफ, एक लेड की है लीफ पर और लीव्स जो एक फिर लार्वा में कन्वर्ट हो गया है। फिर लार्वा जो होता है वो पेल ट्रांसलूटेंट ट्रांसलूसेंट ग्रीन कलर का होता है और उसमें जो उसका जो हेड होता है वो ऑरेंज कलर का होता है। आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरह से ट्रांसलूसेंट ग्रीन कलर का लार्वा होता है और यही लार्वा ट्यूबुलर केस का फॉर्मेशन करता है और लार्वल पीरियड चाल चौदह से बीस दिन का होता है, फोर्टीन टू ट्वेंटी डेज़ का होता है। और लार्वा के में के में जो होता है वो साइड लार्वा के साइड में, बॉडी के साइड में फिलामेंटस गिल्स होता है जो उसे से, उस, उसके से, उसके सेमी एक्वेटिक लाइफ बनाने में उसको प्रदान हेल्प करता है। क्योंकि ये लार्वा जो होता है वो पानी में तैर रहा होता है तो इस, इसके मदद से, फिलामेंटस गिल्स की मदद से ये पानी में तैर सकता है। और इसका जो प्यूपेशन होता है ये ट्यूबुलर केस में होता है, चार से सात दिन का होता है। और इस तरह से हम लोग इसका लाइफ साइकिल उन्नीस सौ सैंतीस दिन में ये लाइफ साइकिल पूरा करती है। हम लोग देख रहे हैं कि एडल्ट किस तरह एक मास में कन्वर्ट हुई और एक मास फिर लार्वा, लार्वा फिर प्यूपा, प्यूपा किस तरह ट्यूबुलर केस में मतलब अपना प्यूपेशन करे, फिर प्यूपा से एडल्ट का फॉर्मेशन हो रहा है। अब हम इसके Management को देखते हैं, किस तरह से हम इसका Management कर सकते हैं, क्योंकि इसका प्रबंधन बहुत ही ज़रूरी है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि careful timing of planting can avoid damage. अगर टाइमिंग, अगर हम लोग जो भी प्लांटिंग का टाइमिंग अगर उसका हम लोग केयरफुल Management करें तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसको अवॉइड, डैमेज को अवॉइड कर सकते हैं। क्योंकि टिलरिंग स्टेज के बाद Rice Case Worm का ए, मतलब इन्फेस्टेशन नहीं होता है, क्योंकि उस टाइम धान सूटेबल होस्ट नहीं रह जाती। अब हम लोग एक महत्वपूर्ण विधि है जिसके माध्यम से Rice Case Worm का प्रबंधन करते हैं। हम लोग रस्सी के माध्यम से धान के पौधे को Dislodge करते हैं, गिराते हैं, जिससे क्या होता है कि लार्वा जो भी होता है Rice Case Worm का लार्वा या एक मास है वो पानी में गिर जाती है और पा, जिस और पानी में तैर तैरने लगती है, और जिसके मदद से हम लोग पानी को फिर ड्रेन कर देते हैं फील्ड से, जिससे क्या होता है कि एग और लार्वा वो खेत से बाहर निकल जाती है और इस तरह हम लोग मैनेज कर सकते हैं Rice Case Worm का। हम लोग use of correct fertilizer application, water spacing और अर्ली प्लांटिंग की मदद से भी Rice Case Worm के इन्फेस्टेशन को कम कर सकते हैं। हम लोग केरोसिन ऑयल का एप्लीकेशन करते हैं सिक्स लीटर प्रति प्रति एकड़ के दर से Rice Case Worm के Management के लिए। और बायोलॉजिकल कंट्रोल के लिए हम लोग हाइड्रोफिलिड और डिटिसिड वाटर बीटल का यूज़ करते हैं। और ये क्या करते हैं कि ये लार्वा ला, लार्वा को खाती है और फेड करती है, लार्वा को फेड करती है, जिससे क्या होता है कि Rice Case Worm का Management होता है। हम लोग केमिकल कंट्रोल में क्लोरोपाइरीफोस का यूज़ कर सकते हैं, ट्वेंटी ई सी का छः सौ पच्चीस एम एल प्रति हेक्टेयर के दर से 750 लीटर पानी में घोल बनाकर हम लोग 20 से 45 दिन के बाद छिड़काव कर सकते हैं। इस तरह से हम लोग Rice Case Worm का Management कर सकते हैं। अब अब हम लोगों ने इस वीडियो में जाना Rice Case Worm के बारे में, राइस Rice Case Worm के होस्ट रेंज, डिस्ट्रीब्यूशन, उसके बायोनॉमिक्स के बारे में, उसके डैमेजिंग सिम्टम्स के बारे में और उसके Management के बारे में। अब हम लोग आपको नई नई pest के बारे में अब नई वीडियो नई नई वीडियो लेके आएँगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा कि कमेंट करके बताएँ, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम इसी तरह नए नए agriculture से जुड़े वीडियो लेकर आएँगे, agriculture और हम इसकी जानकारी देते रहेंगे बहुत सारे pest के बारे में। धन्यवाद।